दिल्ली सरकार का सोशल वेलपेर डिपार्टमेंट आशा किरन करके एक होम चलाता है ये होम है फॉर इंटेलेक्चुली चालेंज़ परसर्स इसमें 980 इंटेलेक्चुली चालेंज़ परसर्संस रहते हैं जिनकी disability, intellectual disability, अलग अलग category की है जिसमें mild, moderate, severe, profound, अलग अलग categories की intellectual disability है जो severe और profound category की intellectual disability है उसके साथ ज़्यादा टर cases में कोई ना कोई serious comorbidity यानि अनेक प्रकार की physical ailments भी जुड़ी हुई हैं जो severe और profound category के intellectually challenged persons हैं उसमें से काफी percentage bed ridden भी रहते हैं और 100% support की requirement रखते हैं आशा के रंग होम में 24-7 medical care unit हैं जिसमें 6 doctors और 17 nurses हैं वहां पर full time caregivers जिनको house aunties के नाम से जाना जाता है साड़े 400 ऐसे care givers हैं जो तीन shifts में काम करते हैं जो इस home में intellectually challenged persons रहते हैं वह जादा तर abandoned destitute persons हैं जिनको कई बारी अलगलग agencies चाहे दिलनी police हो चाहे court के माध्यम से जिनको या magistrates दीएम्स के माध्यम से जिनको अगर abandoned और destitute पाया जाता हैं उनको home में लाया जाता है ये खबर सामने आई है कि जुलाई के महीने में आशा किरं home for intellectually challenged persons में 14 deaths हुई हैं इसमें से 13 adults हैं और एक minor हैं इन 14 deaths की post-mortem reports अभी awaited हैं लेकिन इन में से जो 14 deaths हुई हैं उसमें से जो कई intellectually challenged persons हैं उनको multiple comorbidities भी थी लेकिन ऐसी 14 deaths एक महीने के अंदर अंदर होना बहुत ही गंभीर बहुत ही serious matter है और इन deaths में inquire करने के लिए जैसे ही ये खबर आई तुरंत एक magisterial inquiry institute कर दी गई है 24 गंटे के अंदर अंदर preliminary inquiry report जो magisterial inquiry है उसके deadline दी गई है अगर इस magisterial inquiry में किसी भी अफसर की चाहे वो social welfare department का हो चाहे वो health department का हो चाहे वो doctor हो चाहे वो nurse हो चाहे वो caregiver हो चाहे वो administrator हो अगर किसी भी अफसर की लापरवाही निकलती है तो उन पर सक्त से सक्त कारवाही करी जाएगी मैं दिल्ली के लोगों को ये भरोसा दिलाना चाहती हूँ कि अगर निकला कि इन में से कोई भी death avoidable reason से हुई है किसी कोई भी death negligence की कारण से हुई है कोई भी death अगर किसी medical कारण जो avoidable थे उनके कारण से हुई है तो किसी भी अफसर को बक्षा नहीं जाएगा उनके उपर सरकारी कारवाही के अलावा सरकार खुद police inquiry, police proceedings initiate करेगी हम post-mortem की reports अभी await कर रहे हैं और 24 घंटे के अंदर-अंदर magisterial inquiry की preliminary report आएगी उसके आधार पर आगे की कारवाही करी जाएगी काराकि आगे की जाएगी काराकबिए तो är व weniger है थै tack एंदर-ण मूँ झागे